As a structural engineer हमें staad pro में कोई भी बिल्डिंग डिजाइन करनी होती है तो उस पर स्टेयरकेस भी डिजाइन करनी होती है, और अगर बिल्डिंग हमारी कोई अपार्टमेंट्स डिजाइन करने हैं, कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, तो हमें लिफ्ट्स का भी ध्यान वहां पर रखना पड़ता है, यानी कि हमें लिफ्ट की कंस्ट्रक्शन भी करनी होती है। अब इन दोनों ही केसेस में, यानी कि स्टेयरकेस में और लिफ्ट के कंस्ट्रक्शन में, जो वॉल वहां पे जनरेट होगी, जो बिल्डिंग जनरेट होगी, उसमें shear wall का ध्यान हमें रखना होगा। और ये shear wall किस तरीके से हमें डिज़ाइन करनी है, किस कोड्स का हमें यूज़ करना है और इसका एनालिसिस किस तरीके से जनरेट करना है। सो आज के इस वीडियो में हम कंप्लीटली shear wall के साथ एक बिल्डिंग डिज़ाइन करने वाले हैं, कंप्लीट रिजल्ट्स को हम स्टडी करने वाले हैं, कंप्लीट एनालिसिस हम करेंगे मटेरियल के साथ, और लिफ्ट्स किस तरह से आपको यूज़ करनी है, ओपनिंग्स कैसे जनरेट करनी है, स्टेयरकेस अगर हम यूज़ करें तो उसका किस तरीके से क्या लोकेशन उसका प्रेफर होगा, नोड्स कैसे हम उसमें ज्वाइंट करें, यानी कि कैंटिलीवर एक्शन कैसे हम डिफाइन करें। तो ये पूरे जो एस्पेक्ट्स हैं हम इस वीडियो में बहुत डिटेल में कवर करने वाले हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और लास्ट में डिफ्लेक्शन का, shear फोर्स का, बेंडिंग मोमेंट का, इलास्टिक कर्व्स का, कैसे इन सभी का एक कंप्लीट कस्टमाइज रिपोर्ट हम जनरेट कर सकते हैं। सो वीडियो के एंड तक हम ये सभी चीज़ें बहुत डिटेल में समझने वाले हैं। सभी कॉन्सेप्ट्स को हम बेसिक से लेकर के और एडवांस तक बिल्कुल एक क्लियर वे में समझने वाले हैं। सो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा अगर आप staad pro लाइव कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, एक प्रोफेशनल कोर्स आप ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको प्रोफेशनल वे में सीखना चाहते हैं, लाइक लाइव ट्रेनिंग चाहते हैं, सेशन इंटरेक्टिव चाहिए आपको सभी, तो एक बेस्ट सूटेबल टाइम है आपके लिए ट्रेनिंग को ज्वाइन करने का, क्योंकि अभी नया जो बैच है लाइव बैच शुरू होने वाला है और फीस भी बहुत ही कम है, बहुत ही नॉमिनल चार्जेस है, ऑफर्स भी अवेलेबल है। So it's a suitable for time to joining the live session, जिसमें हम जितने भी कंटेंट्स होंगे उनकी लिस्ट, जो ऐप का लिंक है वो गिवन है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर के आप चेक कर सकते हैं कि किन किन कॉन्सेप्ट्स के साथ हम कंप्लीट सॉफ्टवेयर को सीखने वाले हैं। और जो पूरी एंटायर ट्रेनिंग है इंटरेक्टिव रहेगी, इंटरेक्टिव सेशंस रहेंगे सभी। सो बिना देरी किए हुए चलिए वीडियो अभी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर है उसको ओपन कर लेता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट के पैनल पे आते हैं और यहाँ पे जो 4 मॉडल है उनमें से मैं स्पेस को सिलेक्शन कर लेता हूँ। जो मॉडल यहाँ पे गिवन है स्पेस के अलावा प्लेन है, फ्लोर है, ट्रस है, तो ये अलग अलग ऑप्शन है। इनके बेसिस पे भी एक पर्टिकुलर वीडियो बनाया हुआ है, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं कि किस तरह का मॉडल हमें किस वाले ज्योमेट्री सेक्शन पे या फिर किस तरह के प्रोजेक्ट पे हम सिलेक्शन कर सकते हैं।
जो फाइल नेम है वो मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर 1 रख के और मेंशन कर देता हूँ, क्योंकि मुझे अभी shear wall design करना है। So you have to simple written है shear wall, ठीक है। जो shear wall हम यहाँ पे बनाने वाले हैं वो मॉडल आपका कैसा भी हो सकता है, G+3 हो सकता है, 4 हो सकता है, 5 हो सकता है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग भी हम क्रिएट कर सकते हैं। और आउटर बाउंड्री के साथ साथ आप इनर जो आपके पास बाउंड्री रहेगी, जो इनर सरफेस रहेगा, वहाँ पे भी हम उसको ईजिली क्रिएट कर सकते हैं, राइट। लोकेशन आप अपने अकॉर्डिंग सिस्टम में कहीं भी डिफाइन करो, चाहे डेस्कटॉप पे रख सकते हो या फिर कोई पर्टिकुलर किसी प्रोजेक्ट्स का फोल्डर बना के भी हम उसको डायरेक्ट मेंशन कर सकते हैं। लेंथ यूनिट यहाँ पे मीटर में रखना है मुझे, और फोर्स का जो यूनिट है वो मुझे यहाँ पे किलोन्यूटन में रखना है। और उसके बाद मैंने यहाँ से सिलेक्शन किया नेक्स्ट, राइट। आपसे पूछा जाएगा where do you want to go, so you have to select a add beam, add plate, solid, structure wizard, STAAD editor, job information किस कंडीशन पे कर रखा है आप जो ऑल वीडियोज़ हैं उनमें जा करके चेक कर सकते हैं। सो एड बीम को मैंने यहाँ पे सिलेक्शन किया। Now you have to select your finish, right. Finish करने पर आप जो आपके पास मेन ग्राफिक यूज़र इंटरफेस है आप उसमें एंटर कर चुके, और इस यूज़र इंटरफेस के अंदर आपको एक ग्रिड पैटर्न दिखाई देगा जो कि कुछ इस तरीके का है, और इस ग्रिड पैटर्न पे ही हमें वर्क करना होगा, राइट। तो ज्योमेट्री क्रिएट करना है सबसे पहले। अगर हम वर्कफ्लो को फॉलो करें जो staad pro का जो स्टेप्स है डिज़ाइनिंग करने का, पूरा एनालिसिस तक लेके जाने का किसी भी प्रोजेक्ट का, तो सबसे पहले आपको ज्योमेट्री बनानी है, then properties आप डिफाइन कर लीजिए। प्रॉपर्टी के बाद आपको स्पेसिफिकेशंस पे काम करना है, सपोर्ट्स आप लगा सकते हो, लोड्स डिफाइन करने के बाद आपको एनालिसिस करना होता है। तो ये पूरा एक वर्कफ्लो है और इसी वर्कफ्लो के बेसिस पे हमें काम करना है, राइट। अभी देखो जो ज्योमेट्री आपके पास यहाँ पे गिवन है, जो ग्रिड फॉर्मेट है, अगर हम इस ग्रिड को फॉलो करते हैं और यहाँ पे जो डेटा एरिया है इसमें नोड और बीम का वैल्यू अगर हम डालें तो वन बाय वन वैल्यू डालेंगे तो टाइम टेकिंग प्रोसेस हमारे पास रहेगा, ठीक है। हमें टाइम सेविंग प्रोसेस करना है। सो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, जो मेरे पास ऊपर यहाँ पे टूल्स गिवन है तो एक ज्योमेट्री का पैनल मिलेगा और सबसे बॉटम में आपके पास एक ऑप्शन आता है रन स्ट्रक्चर विजार्ड, यानी कि कुछ प्रिमिटिव्स के बेसिस पे हम यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है, ज्योमेट्री है, उसको क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। अब एक पैनल ओपन हुआ जिसमें पूछा गया है मॉडल टाइप आपको कैसा रखना है। तो ट्रस मॉडल को हटा करके मैंने यहाँ पे रखा, मुझे फ्रेम मॉडल पे काम करना है और बे फ्रेम को मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप बे फ्रेम को सिलेक्शन करते हो ना, तो बे फ्रेम को कुछ मॉडिफिकेशन यानी कि उसकी एडिटिंग करने के लिए कुछ पैनल ओपन हुआ है जिसमें लेंथ, हाइट और विड्थ आपसे पूछी गई है। यानी कि जो स्ट्रक्चर आप बनाओगे उसका लेंथ कितना रखना है, हाइट जो है 15 फीट से हटा करके मान लीजिए मुझे इसको 18 फीट रखना है या 20 21 फीट लेके आना चाहते हो, 22 भी आप इसको डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे 21 मीटर कर देता हूँ और विड्थ भी मुझसे पूछी गई है जो कि मैंने 12 रखा, ठीक है।
अब यहाँ पे जो लेंथ है ना, जो आपने 12 मीटर डिफाइन किया है, इससे पूछा गया है कि number of base along length, यानी कि 12 को आप कितने पार्ट्स में डिवाइड करना चाहते हो, यानी कि लेंथ को हम कितने पार्ट में डिवाइड करें। अगर मैं 4 में करता हूँ तो मेरे पास वहाँ पे जो 12 मीटर है वो 3 3 मीटर के पार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि पहले कॉलम से दूसरे कॉलम की जो स्पेसिंग है वो 3 मीटर रहेगी। अब ये 3 मीटर स्पेसिंग हमें रखनी है या फिर इसको 4 पार्ट में, 5 पार्ट में कर सकते हो, 6 में कर सकते हो। तो हमारे पास यहाँ पे कुछ इस तरीके से डायमेंशंस गिवन होंगी। ओके, सो मैं 21 मीटर को यहाँ पे 7 पार्ट्स में कन्वर्ट कर देना चाहता हूँ। तो जो हाइट रहेगी मेरे पास वो स्टैंडर्ड रहेगी according to IS codes, that is, तो 3 3 मीटर की मैं यहाँ से हाइट को मेंशन कर देता हूँ, ठीक है। विड्थ है मेरे पास 12 मीटर, इसको भी मैं 4 पार्ट्स में ही कन्वर्ट कर देता हूँ। So you have to select और अप्लाई। अप्लाई पे करते हो तो आप नोटिस करोगे कि आपके पास जो स्ट्रक्चर आया है वो ग्राउंड स्टोरी के साथ साथ 1 2 3 4 5 6, तो G+6 आपके पास एक स्ट्रक्चर यहाँ पे क्रिएट हुआ है और हमें इस G+6 में ही वर्क करना है, ठीक है। तो मैं इसको क्रॉस कर देता हूँ क्योंकि हमें यही मॉडल स्क्रीन पे लेकर के आना है, जो यूज़र इंटरफेस है उसमें staad pro के इंटरफेस में चाहिए हमें। सो दो तरीके हैं इसके। पहला तो है कि आप फाइल पे आकर के और यहाँ से मर्ज मॉडल विद staad pro को सेलेक्ट कर सकते हो, otherwise you have to click on close. आपके पास एक नोटिफिकेशन आता है, would you like to transfer merge this prototype into STAAD Pro, so you have to select yes. फिर से आपको ओके कर देना है। तो प्रोजेक्ट आपके पास जो मॉडल था वो यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब मैं ग्रिड पैटर्न को यहाँ से हटा देता हूँ। अब इतना करने के बाद अगला जो पैनल है मेरे मुझसे यहाँ पे कुछ स्लैब्स के बारे में डिफाइन करना होगा, कुछ बीम्स और कॉलम की प्रॉपर्टी भी मुझे यहाँ पे डिफाइन करनी होगी, राइट, क्योंकि ज्योमेट्री का काम मेरा यहाँ पे फिनिश होता है। बट उससे पहले मुझे क्या करना है, एक प्लेट एलिमेंट यहाँ पे डिफाइन कर देना है, ठीक है। प्लेट एलिमेंट के लिए जैसे सबसे बॉटम में आप स्लैब डिफाइन करते हो, बस हमें वही स्लैब, फ्लोर, रूफ, वो सिस्टम हमें यहाँ पे क्रिएट कर देना है, ठीक है। तो सबसे बॉटम में करेंगे तो अगर हम यहाँ से सिलेक्शन करते हैं 4 नोडेड प्लेट का, तो देखो यहाँ से इस वाले नोड को हम सिलेक्शन कर लेंगे, इसको भी कर सकते हैं, इसको भी कर सकते हैं, लेकिन जो फोर्थ नोड आपका यहाँ पे गिवन है उसको सिलेक्शन कर पाना थोड़ा मुश्किल है। तो मैं क्या करता हूँ, स्ट्रक्चर को फ्रंट पॉजिटिव यानी कि फ्रंट पार्ट से मैं चेक करता हूँ पॉजिटिव जेड से, और कट सेक्शन के बेसिस पे सिर्फ इतना इतना हिस्सा मैं रख लेता हूँ बिल्डिंग का, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आता है cut section select to view, यानी कि उसको सिलेक्शन कर लेंगे जिसको देखना है। तो मुझे सिर्फ इस पार्ट को देखना है। तो देखो बाकी का जो आपके पास पूरा जो बिल्डिंग था वो हाइड हो गया। अब मैं क्या कर देता हूँ, you have to select simple 4 noded plates, और पूरा एक सेक्शन बनाने के बजाय मैं छोटे छोटे सेक्शन यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, ठीक है। और डिटेल प्रोसेस के लिए मैंने एक ऐसे छोटे छोटे हमें पार्ट्स यहाँ पे बना लेना है। अभी देखो वन बाय वन बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है। तो मैं क्या करता हूँ, प्लेट कर्सर की हेल्प से मैंने प्लेट को सेलेक्ट कर लेना है, और ये जो फर्दर आपके पास ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है ना, ये हम कर देंगे कॉपी, ठीक है, इसको रिपीट कर देंगे। So you have to select translation repeat.
अब देखो दो डायरेक्शन है, एक हमें Z direction में चलना है, एक Y direction में चलना है, और हमें यहाँ पे स्टेप्स को डिफाइन करना पड़ेगा। तो टोटल जो स्टेप है यानी कि इस वाले पैनल को हमें 3 टाइम्स कॉपी करना है, ठीक है। डायरेक्शन मैंने रखा, जो डायरेक्शन है वो X में मुझे कॉपी करना है। सो मैं यहाँ पे X में 3 टाइम्स कॉपी कर देता हूँ, लेकिन स्पेसिंग मुझे लेकर के चलनी है 3 मीटर की, राइट। तो मैंने 3 3 मीटर की स्पेसिंग रखी और मुझे 3 टाइम्स इधर कॉपी कर देना है। So you have to select और ओके। तो नोटिस करोगे कि आपके पास यहाँ पे 3 टाइम्स प्लेट कॉपी हो गई। ऐसे ही मुझे इसको सिलेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो चारों आपके पास मेंबर्स हैं इन सभी को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। अब इन सभी को हम रिपीट कर देंगे, प्रोसेस को फिर से करेंगे ट्रांसलेशन रिपीट, और डायरेक्शन रहेगा मेरा Z। Z direction में करना है 1 2 3, वही 3 स्टेप मुझे लेकर के चलना है। 3 स्टेप मैंने डिफाइन किए, स्पेसिंग रखनी है मुझे 3 मीटर की, तो मैंने वही 3 मीटर की स्पेसिंग को यहाँ पे डिफाइन किया and now you have to select और ओके। तो आप नोटिस करोगे कि आपके पास हर एक एक का जो भी यहाँ पे फ्रेम बन रहा है उसके ऊपर प्लेट एलिमेंट आपका क्रिएट हो चुका, ठीक है। अब यही फर्दर एलिमेंट हमें G+1 पे, 2 पे, 3 पे, उनके बेसिस पे करना होगा। तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरे पैटर्न को सिलेक्शन करके और हमें फर्दर ट्रांसलेशन रिपीट कर देना है, ठीक है। तो मैंने इस पूरे जो प्रोसेस था इसको सिलेक्शन किया, तो आप नोटिस करोगे जितनी भी आपके पास प्लेट्स थी वो सभी यहाँ पे सेलेक्ट हो चुकी हैं। और सिलेक्शन होने के बाद अब मुझे पूरे स्ट्रक्चर को डिस्प्ले कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है डिस्प्ले होल स्ट्रक्चर, पूरा स्ट्रक्चर दिख गया। अब हमें ये वाला पैनल कितने टाइम्स कॉपी करना है, देखो 1 2 3 4 5 6, 6 टाइम मुझे कॉपी करना है, ठीक है। ट्रांसलेशन रिपीट किया, डायरेक्शन रहेगा मेरे पास वाई क्योंकि हाइट में हमें जाना है, और नंबर ऑफ स्टेप्स स्पेसिंग में 3 मीटर का रख देता हूँ, और टोटल स्टेप मुझे कितने लेकर के आना है, 6 लेकर के आना है, ठीक है। 1 2 3 4 5 6। तो आप यहाँ पे इसको 6 टाइम्स कॉपी कर सकते हैं। लिंक स्टेप रीनंबर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, you have to direct click here okay. Okay कर दोगे तो अब ज़रा फिर से सिलेक्शन करो, देखो प्लेट एलिमेंट हमने यहाँ पे ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अभी देखो इतना सब करने के बाद मैं चाहता हूँ कि बीम और कॉलम के प्रॉपर्टी को डिफाइन करने से पहले ही मैं यहाँ पे shear wall का जो फॉर्मेट है उसको डिफाइन कर लेता हूँ, राइट। तो shear wall के फॉर्मेट को डिफाइन करने के लिए हम कैसे काम करेंगे, सबसे पहले हम स्ट्रक्चर को टॉप से चेक करते हैं, ठीक है। टॉप व्यू मैंने एक्टिवेट किया यहाँ पे, तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब इस टॉप व्यू में मुझे क्या करना है, हर एक एक साइड जो वॉल्स है ना इन पे शेयर में मुझे कंसिडर कर लेना है, ठीक है। यानी कि ये एक बाउंड्री हो गई, ये सेकंड है, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया। तो मुझे यहाँ पे shear wall की कैटेगरी को डिफाइन कर लेना है और फिर हम ऐसे ही एक इनर कैटेगरी को लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो फिर से मुझे कट सेक्शन करना पड़ेगा। कट सेक्शन करके सेलेक्ट टू व्यू ओके, और अभी जो मुझे shear wall design करना है वो सिर्फ इस पैनल पे करना है, सबसे बॉटम वाले पे, ठीक है। तो देखो बाकी का जो स्ट्रक्चर था वो हाइड हुआ। अब मैं फिर से इसको यहाँ पे सेव कर देते हैं पहले मॉडल को। अब मैं आइसोमेट्रिक व्यू में आता हूँ तो स्ट्रक्चर मेरे पास कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब इस स्ट्रक्चर पे मुझे shear wall लेके आने के लिए यानी कि मुझे कोई सरफेस यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है।
हमें जो काम करना है वो सरफेस को ऐड करना है। सो ऐड सरफेस करने का जो प्रोसेस है बड़ा ही सिंपल है। जैसा आपने प्लेट को ऐड किया था ठीक वैसे हम यहाँ से सरफेस को लेकर के आ सकते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर को मैंने थोड़ा सा जूम किया, यहाँ पे देखो ऐड प्लेट गिवन है और उससे अगला ऑप्शन आपके पास आता है ऐड सरफेस का। सेलेक्ट आपने किया, इस वाले पैनल को मैं डिफाइन कर लेता हूँ सरफेस के लिए, this is my first. और यहाँ से जैसे आप सरफेस में बेसिकली आपको 5 टाइम्स नोड को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो एक सरफेस मेरा ये हो गया और ऐसे एक को छोड़ करके दूसरा सरफेस मैं यहाँ पे डिफाइन कर लेता हूँ, ठीक है। एक प्रोसेस है shear wall लेकर के चलने का, ठीक है। ऐसा ही हम अंदर करेंगे जहाँ पे मान लो मुझे लिफ्ट और स्टेयर का कॉम्बिनेशन लेकर के आना है। तो देखो एक साइड मैंने क्रिएट कर दिया, ये साइड मेरे पास यहाँ पे क्रिएट हो चुकी। अब इतना क्रिएशन करने के बाद हम फिर से पूरे स्ट्रक्चर को देखेंगे और फिर कोई एक साइड को हम यहाँ पे कट सेक्शन के बेसिस पे डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो मैं डिस्प्ले कर देता हूँ पूरे स्ट्रक्चर को। डिस्प्ले मैंने किया, स्ट्रक्चर को मुझे फिर से टॉप व्यू में चेक करना है और फिर से मैं यहाँ पे कट सेक्शन का यूज़ कर लेता हूँ। और कट सेक्शन का यूज़ करने के बाद अगेन सेलेक्टिव व्यू करते हैं, ओके मैंने किया और अब की बार जो मुझे सेक्शन चाहिए वो सिर्फ मैं इसको डिफाइन कर लेता हूँ। कट सेक्शन पे आओ, सेलेक्टिव व्यू, ओके मैंने किया। यहाँ से आपको कर्सर लेना है, बीम कर्सर, और इस वाले पैटर्न को विजिबल कर देना है। और फिर से आप आइसोमेट्रिक व्यू में आओगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, राइट। अब फिर से हम यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे, सरफेस ऐड करना है मुझे और मैं इस वाले पैटर्न को पहले मैंने इसको सिलेक्शन कर लेना है, यानी कि मेरे पास एक सरफेस ये हो गया, एक को मैं ब्लैंक छोड़ देता हूँ और दूसरा मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने सेकंड सेक्शन यहाँ पे क्रिएट किया। अब फिर से वही हमें करना है, डिस्प्ले कर देना है पूरे स्ट्रक्चर को और फिर से मैं इसको टॉप से चेक कर लेता हूँ। अब मुझे इस वाले पैटर्न को फॉलो करना है, ठीक है। तो इस वाले को फॉलो करने के लिए simple you have to select cut section, selective view पे आते हैं और यहाँ से फिर से हमें ओके कर देना है। बीम कर्सर को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस वाले पैटर्न को मैंने हाईलाइट कर दिया, ठीक है। अब आप फिर से यहाँ पे आओ आइसोमेट्रिक व्यू में। अब मुझे यहाँ पे फिर से यूज़ करना है ऐड सरफेस का, सेलेक्ट मैंने किया और मुझे कुछ इस तरीके से इस पैनल को ऐसे डिफाइन कर लेना है, ठीक है। 5 टाइम्स मैंने इसको कॉपी किया, then again you have to select the second node, third node given है, ये फोर्थ नोड हो गया, this is my fifth node, ठीक है। इसी के साथ अगर आप बनाना चाह रहे हो इस वाले पैटर्न को तो भी हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। बट एक पर्टिकुलर डिज़ाइन के लिए मैं नहीं कर रहा अभी इसको। फिर से पूरे स्ट्रक्चर को डिस्प्ले कर देते हैं, टॉप व्यू से इसको फिर से चेक कर लेते हैं। अब मेरे पास ये वाला जो एरिया है ये पूरा वैकेंट है, ठीक है। तो मुझे इस वाले पे वर्किंग अभी करनी है। So again you have to select the icon that is cut section, cut section हमें करना है। सेलेक्टिव व्यू को मैं यहाँ पे डिफाइन कर लेता हूँ and again you have to click on okay. Beam cursor को लेते हैं और सिर्फ इस वाले पार्ट को फॉलो कर लेना है, ठीक है। आइसोमेट्रिक में आए, अब यहाँ से मुझे वही पैनल को सिलेक्शन करना है, जैसे ऐड सरफेस आपने किया, अब मुझे यहाँ से मॉडलिंग इसका कर देना है। This is my second, fourth और ये फिफ्थ पॉइंट, ठीक है। एक मैं इसको डिफाइन कर लेता हूँ, ये हो गया सेकंड, ये सेकंड पॉइंट ले लो, this is your fourth point. इस तरीके से हमें इसको डिफाइन कर देना है, ठीक है। अब आप फिर से आइसोमेट्रिक व्यू में आओगे और डिस्प्ले कर देते हैं पूरे स्ट्रक्चर को, तो देखो ये जो अभी आपके पास क्रिएट हुआ है तो ये shear wall का जो पैटर्न था वो यहाँ पे क्रिएट हुआ। अब अगर मैं रेंडरिंग करके देखूंगा ना तो पूरा जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, ठीक है। तो हमने देखो अलग अलग जगह shear wall को लेकर के कॉन्सेप्ट हम डिज़ाइन कर रहे हैं। एक और कॉन्सेप्ट अगर हम रखें तो आप यहाँ पे सिंपल कर सकते हो, टॉप के पैनल पे आते हैं और सेलेक्टिव व्यू में सिर्फ कुछ पैनल को यहाँ पे रख लेते हैं। जैसे मुझे इनर सेक्शन पे भी यहाँ पे चाहिए, मान लीजिए मेरा ये वाला एक सेक्शन है, ठीक है, मुझे सिर्फ इस वाले, इस पूरे सेक्शन में सिर्फ इस वाले पार्ट में मुझे shear wall लेके आने हैं। सिर्फ मैं ये कहूँ कि इस वाले पार्ट में अगर हम लेकर के आएँ तो सिर्फ इन पार्ट्स का जो भी आपके पास पैनल है वो कैसे डिज़ाइन करोगे। देखो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है cut section, selective view, okay मैंने किया, मुझे सिर्फ बीम कर्सर की हेल्प से इस वाले पार्ट को चेक करना है। आइसोमेट्रिक व्यू पे आते हैं तो देखो पूरा पैटर्न आपको यहाँ पे विजिबल हो गया। अब मैं इस सब पे shear wall लेकर के आता हूँ, ठीक है। मान लो ये मेरे पास लिफ्ट का कॉन्सेप्ट है तो लिफ्ट को कॉन्सेप्ट के लिए एक साइड मैं ओपनिंग कर देता हूँ और बाकी तीनों साइड मुझे shear wall लेकर के चलनी है, ठीक है। सेम यही पैटर्न हम किस में फॉलो करेंगे, स्टेयर केस के लिए। तो मुझे यहाँ पे फिर से यूज़ करना है ऐड सरफेस का। क्लिक मैंने किया, पहला ऑप्शन यहाँ पे गिवन है, सेकंड नोड को सिलेक्शन कर लो, this is our third node, fourth यहाँ पे गिवन है और फिफ्थ नोड को मैंने क्लिक कर लिया। एक पैटर्न बनने के बाद this is again our first node, ये सेकंड नोड है, ये थर्ड नोड को सिलेक्शन किया, ये फोर्थ नोड हो गया और ये हमारे पास हो गया फिफ्थ नोड, ठीक है। बैक पैनल हमने डिज़ाइन कर दिया, ठीक ऐसे ही मुझे थर्ड वॉल की यहाँ पे क्रिएशन कर लेनी है। ये आपका फोर्थ नोड हो गया और सबसे टॉप पे आप फिफ्थ को कैरी कर सकते हो। फ्रंट मुझे यहाँ पे ओपन रख लेना है, ठीक है। अब मैं पूरे स्ट्रक्चर को डिस्प्ले कर देता हूँ। अब आप आइसोमेट्रिक व्यू में इसका रेंडरिंग करके देखोगे तो कुछ इस तरीके से आपके पास ये सेक्शंस क्रिएट होकर के आएंगे, ठीक है। हम इस तरीके से पूरे सेक्शन को चेक कर सकते हैं, ये देखो। अब इतना करने के बाद जो हमारे पास फर्दर प्रोसीडिंग्स रहेंगी वो रहेगी कुछ अलग से प्रॉपर्टी हमें यहाँ पे डिफाइन कर लेना अभी, ठीक है। सो अलग से प्रॉपर्टी लेके चलने के लिए मैं क्या करता हूँ, जो रेंडरिंग प्रोसेस है उसको यहाँ से हटाता हूँ और बीम्स और कॉलम की प्रॉपर्टी यानी कि उनका जो साइज़ है, सेक्शन है, वो मुझे यहाँ पे डिफाइन कर देना है, राइट। तो इसके लिए मैं जनरल पे आता हूँ और जनरल में आने के बाद मुझे यहाँ से डिफाइन करना है और यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है प्रॉपर्टी के सेकंड ऑप्शन रेक्टेंगल, क्योंकि मुझे रेक्टेंगल शेप लेकर के चलनी है बीम्स और कॉलम की, ठीक है।
अभी देखो, सबसे पहले मुझे कॉलम का साइज़ लेकर के चलना है और अगर मैं स्टैंडर्ड्स को फॉलो करूं, कोड्स को फॉलो करूं, तो मेरे पास जो बिल्डिंग की हाइट है वो ग्राउंड स्टोरी के साथ, ग्राउंड फ्लोर के साथ साथ first, second, third, fourth, fifth, six, G+6 structure मेरे पास यहाँ पे गिवन है, ठीक है। तो G+6 के लिए जो कॉलम हाइट है, सुटेबल कॉलम हाइट है, अगर कोड्स को हम फॉलो करें तो आप 18 बाई 18 इंचेस के कॉलम यहाँ पे प्रोवाइड करवा सकते हो। 18 बाई 18 इंचेस का मतलब 450 mm 450 mm मुझे यहाँ पे डिफाइन कर देना है, ठीक है। तो मैं YD और ZD को इक्वल रख लेता हूँ और मैंने यहाँ पे 0.45 मीटर मुझे कर देना है, तो ये 450 mm हो जाएगा, ठीक है। 0.45 मुझे लेकर के चलना है। मैंने यहाँ पे सेक्शन डिज़ाइन किया कॉलम का। So again you have to select add and click on close. Close करने से पहले ये ध्यान रखना है कि देखो यहाँ पे आपके पास एक रेफरेंस जनरेट हो गया कॉलम का। अगला जो रेफरेंस है वो मुझे बीम्स का लेकर के चलना है, तो वही है बीम के लिए G+6 story आप लेकर के चल रहे हो, तो G+6 के लिए अगर कोड्स को फॉलो करते हैं तो 14 बाई 18 इंचज़ की बीम आप डिफाइन कर सकते हो, यानी कि 380 इंटू 450 mm हम लेकर के चल सकते हैं, ठीक है। तो 14 बाई 18 मिनिमम साइड 14 है, तो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे ZD, ठीक है। तो ZD का जो साइज़ है वो मुझे लेकर के चलना है, और जैसा मैंने 14 बाई 18 बताया तो आप 380 mm यानी कि 0.38 मीटर हम लेकर के चल सकते हैं। और YD जो आप मेंशन करोगे that is you have to select 0.45 जो कि यहाँ पे ऑलरेडी आपके पास है, ठीक है। तो 14 बाई 18 इंचेस का हमने बीम का साइज़ रखा। So again you have to select add and click on close. इतना करने के बाद आपको स्लैब की थिकनेस भी कंसिडर करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है थिकनेस, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और जो स्लैब आपको लेकर के चलनी है, अगर हम स्टैंडर्ड को फॉलो करें तो 6 इंचेस की आपके पास स्लैब होती है, ठीक है। तो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो 6 इंचेस के लिए 0.15 हम लेकर के चल सकते हैं, ठीक है। So you have to select 0.15 हम यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं, ठीक है, 0.15 मीटर। प्लेट थिकनेस है, प्लेट को आपको अभी कंसिडर कर लेना है। दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, सेकंड है सरफेस। सरफेस को भी हम लेकर के चलेंगे। उसका रीज़न क्या है कि जो shear wall आप जनरेट कर रहे हो वो बेसिकली सरफेस की कैटेगरी में काउंट होती है, ठीक है। प्लेट एलिमेंट आपका हमेशा स्लैब और फ्लोर जो रूफ है इस कैटेगरी में काउंट होगा, ठीक है। तो मैंने प्लेट एलिमेंट थिकनेस को 0.15 मीटर रखा, यानी कि 6 inches according to IS codes add में कर देता हूँ। अब मुझे सरफेस की जो थिकनेस है उसे भी कंसिडर करना पड़ेगा, तो सरफेस थिकनेस मैं यहाँ पे लेके चल लेता हूँ 0.12 मीटर, ठीक है, इतना इनफ है, राइट। तो इसको मैं कंसिडर मैंने किया 0.12 metre. So again you have to select add and click on close. अब सबसे पहला जो पैनल था वो मेरा कॉलम का था, तो कॉलम को देखो ऐसे वन बाय वन हम सिलेक्शन करेंगे तो प्रोसेस थोड़ा लंबा रहेगा और हो सकता है कि कोई कॉलम कोई प्रॉपर्टी हमसे छूट जाए, हम उसको क्रिएट ना कर पाएँ, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, सिलेक्शन आपको कर देना है रेफरेंस को, और सिलेक्शन करने के बाद आप यहाँ से सेलेक्ट के पैनल पे आओगे और यहाँ पे बीम्स पैरेलल टू, अब कॉलम हमेशा वाई डायरेक्शन में होता है तो चेक करना ज़रा वाई में जितने भी आपके पास हाइट थी हमने उनको सिलेक्शन किया पहले, ठीक है, क्योंकि कॉलम का था, कॉलम की साइज़ आपके पास ज़्यादा रहेगी, तो मैं वाई को सिलेक्शन करके और यहाँ पे असाइन टू सिलेक्टेड बीम्स जो मेथड है वो क्रिएट हुआ और मैं इसको यहाँ से असाइन कर देता हूँ। Do you want to proceed, so you have to select yes. Column हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, आप नोटिस करोगे R1 आपके पास यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, ठीक है। ऐसे मुझे बीम का साइज़ लेकर के चलना है जो कि मेरा रेफरेंस सेकंड है, सेक्शन है 0.45 मल्टीप्लाई बाय 0.38। सेलेक्ट मैंने किया, सेलेक्ट के पैनल पे आते हैं, यहाँ पे गिवन है बीम्स पैरेलल टू, तो बीम एक्स में होगा और बीम आपका किस में रहेगा, जेड में रहेगा, ठीक है। तो एक्स और जेड दोनों को यहाँ से मैंने सिलेक्शन किया and again you have to select or assign to selected beams, assign, do you want to proceed, so you have to select your yes. तो आपने R1 और R2 को तो यहाँ पे अप्लाई कर दिया, आपको डिफाइन करना है प्लेट थिकनेस और सरफेस थिकनेस। अब देखो प्लेट और सरफेस के लिए आपको ऐसा, राइट, अब जो प्लेट और सरफेस आप यहाँ पे क्रिएट कर रहे हो ना, जैसे आपने रेक्टेंगल आपने बीम्स को रखा, कॉलम को रखा, उनके लिए क्या है कि हम अलग अलग सिलेक्शन कर रहे थे यहाँ पे सेलेक्ट के पैनल में जाके, बट प्लेट और थिकनेस को कुछ ऐसा नहीं करना, ठीक है। सिस्टम बाय डिफ़ॉल्ट कैरी कर लेगा, आइडेंटिफिकेशन कर लेगा कि प्लेट कहाँ पे आपने अप्लाई की है, तो उसके अकॉर्डिंग थिकनेस हमें लेकर के चलना है, और सरफेस कहाँ पे अप्लाई किया है तो डायरेक्ट सिस्टम आपको वो पूरा जो कस्टमाइजेशन है वो क्रिएट कर देगा, राइट। तो मैं यहाँ पे प्लेट को सिलेक्शन करता हूँ और डायरेक्ट मैं असाइन टू व्यू कर लेता हूँ। So you have to select or assign, do you want to proceed, click on yes. तो आप नोटिस करोगे कि प्लेट का थिकनेस क्रिएट हो गया। ऐसी सरफेस को सिलेक्शन कर लो तो देखो सरफेस यहाँ पे हाईलाइट हुआ, असाइन टू व्यू, असाइन, और आपको यहाँ पे फिर से यस कर देना है। तो आप नोटिस करोगे कि देखो सिर्फ और सिर्फ ये जो कर्सर थे, जो सरफेस आपके पास यहाँ पे क्रिएट हुआ था, उन्हीं पे थिकनेस आपके पास आ गई है यहाँ पे, ठीक है। ये देखो ऐसे ग्रिड पैटर्न आपको यहाँ पे मिलेगा। अब इतना करने के बाद मैं स्ट्रक्चर को एक बार रेंडरिंग व्यू में देखूँ तो अभी मैंने सिर्फ सरफेस को सेलेक्ट कर रखा है ना, इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। अब ज़रा रेंडरिंग व्यू देखो आप इसका, तो आपके पास जो बिल्डिंग है, जो स्ट्रक्चर है, वो कुछ इस तरीके का दिखेगा, ठीक है। जूम करके देखें तो ये देखो, आप इसको अच्छे से पूरे पैटर्न को यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। सो बीम्स और कॉलम का क्या थिकनेस आप लेकर के चल रहे हो, ठीक है। ओपनिंग आपने कहाँ पे मेंशन किया है, स्टेयर केस कहाँ रखोगे, वो पूरा हम मेंशन कर सकते हैं। हालांकि हमें स्टेयर केस यहाँ पे डिज़ाइन भी करना था, ठीक है, बट कोई नहीं, अभी कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से पूरी जो ज्योमेट्री है वो आपके पास क्रिएट होगी। हमें ओपनिंग भी यहाँ पे डिफाइन करनी होगी, ठीक है। जहाँ पे आप लोग shear wall लेकर के चल रहे हो तो लिफ्ट और स्टेयर केस के लिए पूरा उसको ओपनिंग कंडीशन पे भी डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम वो भी इजीली मॉडलिंग क्रिएट कर सकते हैं।
अब इतना करने के बाद देखो आपने प्रॉपर्टी डिफाइन कर ली, यहाँ पे लोडिंग्स वगैरह भी हमें अप्लाई करना है, ठीक है। इतना सेक्शन क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई करने होंगे सपोर्ट्स, ठीक है। और सपोर्ट के लिए क्या करना है, you have to click on this icon support, create पे आपको सिलेक्शन कर लेना है और मुझे फिक्स सपोर्ट लेकर के चलना है, ठीक है। मैंने किया ऐड, सपोर्ट 2 को आप यहाँ से सिलेक्शन करो और प्रोजेक्ट को हम फ्रंट पार्ट से चेक करते हैं। पॉजिटिव जेड से मैंने देखा तो मुझे नीचे वाले पैनल पे सपोर्ट चाहिए, तो आप चेक करो ज़रा जितने भी नोड्स थे वो आपके पास सेलेक्ट हुए और यहाँ से आपको assign to selected nodes, assign और आपको यस कर देना है। तो नोटिस करना जितने भी आपके पास सपोर्ट्स थे वो यहाँ पे क्रिएट हो चुके, ठीक है, यानी कि हमने सपोर्ट भी यहाँ पे अप्लाई कर दिया। अब सपोर्ट अप्लाई करने के बाद अगला जो प्रोसेस है वो हमारा लोडिंग्स का होता है। हमें लोड्स एंड डेफिनेशन में जाकर के स्ट्रक्चर के ऊपर लोड लगाने होंगे, ठीक है। तो लोड एंड डेफिनेशन का पैनल यहाँ पे गिवन है, जस्ट सपोर्ट के नीचे आपको सिलेक्शन कर लेना है लोड्स एंड डेफिनेशन। सिलेक्शन करते हैं तो देखो सबसे पहले जैसे बिल्डिंग है तो इसमें सिस्मिक डेफिनेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अर्थक्वेक लोड हमें यहाँ पे लगाना होगा। सो मैं प्रोजेक्ट को सेव कर देता हूँ अभी और यहाँ पे डेफिनेशन पे आते हैं। लोड के इस डिटेल में नहीं जाना, सबसे पहले आपको डेफिनेशन पे आना है और यहाँ पे अर्थक्वेक के लिए मुझे यूज़ कर लेना है seismic definitions. So you have to click on add. Add करते हो तो देखो आपके पास एक पैरामीटर है, पैरामीटर में पूछा जाएगा कोड को सिलेक्शन करना है, तो मैं इंडियन कोड्स के अकॉर्डिंग भी बिल्डिंग मेरा इंडिया में है तो मैं इंडियन कोड को फॉलो कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिलेक्शन किया इंडियन IS 1893 2005, ठीक है। अब यहाँ पे पूरा पैटर्न आपके पास आता है। इस पैटर्न को डिटेल में समझना चाहते हो कि सिस्मिक लोड अप्लाई कैसे करें, कोड्स को सिलेक्शन कैसे करना है, जोन फैक्टर है, response reduction factor, importance factor, foundation depth कैसे मेंशन करनी है, ग्राउंड लेवल क्या होगा, मोशंस कैसे डिफाइन करने हैं, ठीक है, रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस आपको कैसे डिफाइन करना है, तो इसके लिए भी डिटेल वीडियो है, आप चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट में, राइट। इतना सिलेक्शन करने के बाद मैंने यहाँ पे क्लिक कर देना है जनरेट। जनरेट पे आओगे तो एक पैनल आता है जिसमें पूछा जाएगा कि जो आपकी बिल्डिंग है वो किस जोन में डिपेंड करती है। तो जोन कैसे डिफाइन करना है, सिटी कैसे लेकर के चलोगे, SMRF आपका कैसे मेंशन होगा, अदर पैरामीटर्स कैसे मेंशन करना है, सोइल के अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर टाइप कैसे डिफाइन करोगे, इसका भी पर्टिकुलर डिटेल वीडियो है, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी जो मुझे क्राइटेरिया लेना है वो जोन के अकॉर्डिंग मुझे लेकर के चलना है। तो मैं यहाँ पे चॉइस को सिलेक्शन करके जोन को सेलेक्ट कर लेता हूँ और हाईएस्ट कैटेगरी लेकर के चलता हूँ, यानी कि बिल्डिंग मेरे ऐसे जोन में डिपेंड कर रही है, ऐसे जोन पे बनानी है जहाँ पे अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आता हो, उसके इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हो। तो ये जोन फिफ्थ मेरा होगा, ठीक है, जिसका जो फैक्टर आएगा 0.36। आप क्लिक करके यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। रिस्पॉन्स फैक्टर मैंने 5 रखा। बिल्डिंग मेरी जनरल बिल्डिंग है, कोई इंपॉर्टेंस कैटेगरी लेकर के नहीं चल रहा, एक नॉर्मल बिल्डिंग है, रेजिडेंशियल मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, ठीक है, फ्लैट्स पर्पज से। सो इंपॉर्टेंस फैक्टर मेरे पास 1 है।
अदर जो पैरामीटर्स हैं जिसमें रॉक और सोयल टाइप आपसे पूछी गई है, तो बिल्डिंग हार्ड की बजाय मैं मीडियम में रख लेता हूँ, ठीक है, कि बिल्डिंग जो मेरा मीडियम सोयल पे है, लूज पे नहीं है, हार्ड पे नहीं है, मुझे मीडियम पे काम करना है। सो मीडियम सोयल मैंने यहाँ पे रखा और इतना करने के बाद आपको यहाँ से वैल्यू कर देनी है जनरेट। अब वैल्यूज जनरेट करने के बाद आप चेक करोगे कि आपके पास पूरा फैक्टर यहाँ पे गिवन है, बट एक फैक्टर मुझे यहाँ से कंसिडर कर लेना है, डैम्पिंग रेशियो, ठीक है, जो कि हमें लेकर के चलना है 0.05%, ठीक है। इतना करने के बाद you have to select add, आपको ऐड कर देना है। इसके बाद आपसे सेल्फ वेट के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। तो सेल्फ वेट तो देखो हमें 1 ही लेकर के चलना है स्ट्रक्चर का, तो यहाँ पे जोन ऐड हुआ। अब सेल्फ वेट आपके पास यहाँ पे गिवन है स्ट्रक्चर का, ठीक है। So you have to click on add, add आपको कर देना है। तो दो कंडीशंस यहाँ पे ऐड हो गई। अब अगला मुझे मेंबर वेट भी निकालना होगा इसका, भाई जो मेंबर है उनके ऊपर कुछ ना कुछ तो प्रेशर आएगा, तो मैं यहाँ पे मेंबर वेट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और लोडिंग टाइप जो है कंसनट्रेटेड से हटा करके यूनिफॉर्मली रख लेता हूँ, ठीक है। यूनिफॉर्मली मेंशन करने के बाद आपसे पूछा जाता है वेट, तो वेट देखो मेंबर का कैसे सिलेक्शन करेंगे। जैसे बीम है तो बीम का हमारे पास क्या साइज़ था, उस साइज़ को हमें मल्टीप्लाई कर देना यूनिट वेट से किसके, कंक्रीट के, ठीक है। तो सबसे पहले तो बीम का साइज़ हमें चेक कर लेना है। तो बीम का साइज़ हमने G+6 के अकॉर्डिंग कितना रखा था चेक करना है। तो चेक करने के लिए देखो प्रॉपर्टी में आओ, प्रॉपर्टी में आके हम यहाँ से डायरेक्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ मैं यहाँ से कैलकुलेटर को ओपन कर लेता हूँ। सिलेक्शन आप इसको कर लो, ठीक है। 25 से मुझे मल्टीप्लाई करना है और G+6 के लिए बीम का साइज़ मैंने लिया था 14 × 18 इंचेस, ठीक है, यानी कि 0.38 मल्टीप्लाई मुझे कर देना है किससे, 4.5 से, 0.45, ठीक है। आपके पास आंसर आता है 0.171। इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ unit weight of your concrete that is 25 equals to 4.275 आपके पास आंसर आता है, ठीक है। अब यही 4.275 का जो यूनिट वेट है ये मुझे इस पर अप्लाई कर देना है, ठीक है। So you have to select 4.275। आप इसको यहाँ से मिनिमाइज़ कर दीजिए और यहाँ पे लिख लेना है 4.275 किलो न्यूटन पर मीटर। मुझे ये प्रेशर लेकर के चलना है। आपको यहाँ से ऐड करके क्लोज कर देना है, ठीक है। अब इतना करने के बाद जो मेंबर पे आपने अप्लाई किया था ना, सिलेक्शन करोगे तो वही है भाई, मेंबर पे बीम्स पे लेकर के आना है, तो बीम तो आपकी दो जगह पे होंगे ना, ठीक है। इसको सेव कर देते हैं और यहाँ से सिलेक्शन कर लेना है यूनिफॉर्मली 4.275 किलो न्यूटन पर मीटर का हमने लगाया, यूनिफॉर्म फोर्स है। तो आप सेलेक्ट के पैनल पे आकर के beam parallel to X direction and again beam parallel to Z direction, ठीक है। एक्स और जेड में बीम है तो assign to selected beams, assign yes, ठीक है। तो देखो यूनिफॉर्म जो आपके पास वेट था वो अप्लाई यहाँ पे हो चुका।
अब इतना करने के बाद अगला प्रोसेस देखो, आप चाहते हो विंड हम अब डिफाइन करें तो विंड भी आप लेकर के चल सकते हो, ठीक है। तो हमें कर ही देते हैं क्योंकि विंड के लिए आपके पास IS codes को अगर फॉलो करोगे तो अगर बिल्डिंग की हाइट 10 मीटर से ऊपर है तो हमें विंड लोड को अप्लाई कर देना है, और बिल्डिंग की हाइट हमारा कितना है 21 मीटर का है, तो फिर तो हमें करना ही करना है, ठीक है। तो मैं विंड डेफिनेशन पे आके यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देता हूँ और विंड टाइप डेफिनेशन पूछा गया, टाइप 1, कमेंट्स में wind 1, so you have to click on add and click on close. अब यहाँ से देखो टाइप 1 आपके पास गिवन है विंड, इसको हमें ऐड कर लेना है। अब देखो यहाँ पे इंटेंसिटी वर्सेस हाइट का रेशियो पूछा गया है। अब इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, इसके पीछे क्या फॉर्मूला होता है, हाइट कैसे कैलकुलेट करोगे आप बिल्डिंग की, ठीक है। तो ये बेसिकली IS 875 part 3 में बहुत ईजिली गिवन है इंटेंसिटी कैलकुलेट करने के फॉर्मूले, कैसे हमें हाइट चेक करना है बिल्डिंग का, किस लोकेशन पे हमारी बिल्डिंग है उसके अकॉर्डिंग इंटेंसिटी क्या होती है, और हर अलग अलग मीटर के ऊपर हमें हाइट कैसे लेकर के आनी है, क्या इंटेंसिटी रहेगी किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में, ठीक है। यानी कि विंड स्पीड कैसे फ्लो कर रही है, इसका भी डिटेल वीडियो है, आप प्लेलिस्ट में जाकर के चेक करेंगे तो उसमें मैंने मैनुअल तरीके से बताया हुआ है कि आपको इंटेंसिटी और हाइट का रेशियो कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। सो वीडियो पूरा का पूरा जो है वो कोड के ऊपर डिपेंड है, सो आप वहाँ पे जा कर के इसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अब इंटेंसिटी मुझे लेकर के चलनी है, बिल्डिंग का हाइट मैं मान लीजिए जैसे 21 का था तो मैंने रखा कि इंटेंसिटी जो है मेरे पास 1.5 किलो न्यूटन के बिहाफ पे किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, और बिल्डिंग की हाइट में लेकर के चल रहा हूँ 21, या फिर मैं इसको कर देता हूँ 2 kilo newton per metre square intensity है मेरे पास विंड की, और हाइट है मेरे पास 21 की, ठीक है। मैंने एक वैल्यू यहाँ पे मेंशन किया एक जनरल कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग। अब मैं इंटेंसिटी को थोड़ा सा कम कर देता हूँ। इंटेंसिटी है मेरे पास 1.5 और बिल्डिंग का जो हाइट है वो मेरे पास है 21 के बजाय मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ, ठीक है। 1.5 मुझे लेकर के आनी है तो बिल्डिंग का हाइट मैंने रखा 17। अब बिल्डिंग का हाइट अगर मेरे पास सॉरी इंटेंसिटी 1 की मुझे फ्लो करानी है तो हाइट मैं यहाँ पे लेकर के आता हूँ कि जो बिल्डिंग का हाइट रहेगा उसको मैं कंसिडर कर देता हूँ यहाँ पे 11 मीटर, ठीक है। ऐसे हम नीचे लेकर के आएंगे। सो मैंने रखा है इसको 0.5, तो आप यहाँ से बिल्डिंग की हाइट को लेकर के चल सकते हैं, लाइक 6 को मैं कंसिडर कर लेता हूँ, ठीक है। और अगर कम लेकर के आनी है तो भाई 0.5 से नीचे आप 0.2 को कैरी कंसिडर कर सकते हो, 0.1 को भी हम यहाँ पे इजीली कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। 6 है तो आप इसको 3 मीटर पे भी लेके आ सकते हो, और यहाँ से मैंने इसको 1 पे कंसिडर करवाया, ठीक है। इतना मुझे वेरिएशन रख देना है। इस पे मैंने रखा यहाँ पे ऐड आपको कर देना है। फैक्टर आपसे पूछा गया है जो कि एक्सपोजर फैक्टर, यानी कि ओपनिंग कितनी है। एक्सपोजर फैक्टर के लिए सिंपल है, वैल्यू आपको कोड्स के अकॉर्डिंग मेंशन कर देना है, तो एक्सपोजर फैक्टर आपका हमेशा होता है 1, ठीक है। तो आपको यहाँ से वैल्यू 1 रखना है, ऐड आपको करके क्लोज कर देना। तो देखो यहाँ पे इंटेंसिटी का पैनल आ गया और एक एक्सपोजर आपके पास यहाँ पे जनरेट हो गया, ठीक है। अब इतना करने के बाद आपको एक्सपोजर को सिलेक्शन कर लेना है और हमें इसको असाइन टू व्यू कर देना, सिर्फ एक्सपोजर को, ठीक है। सेलेक्ट मैंने किया, assign to view, assign yes. तो आप नोटिस करोगे कि हर एक एक नोड्स पे देखो एक्सपोजर आपका यहाँ पे एप्लीकेबल हो गया, ठीक है। अब एक्सपोजर को डिफाइन करने के बाद हमें फर्दर प्रोसीडिंग्स पे आना है। अब हम आते हैं लोड केस डिटेल पे। आपको ऐड कर लेना है यहाँ से लोड केस डिटेल्स को। ऐड करने के बाद लोडिंग टाइप्स आपसे पूछे जाएंगे। देखो काफ़ी सारे लोडिंग टाइप्स हैं, तो सबसे पहले तो सिस्मिक को कंसिडर करो और सिस्मिक आपका किस किस डायरेक्शन में होगा वो हमें लेकर के चलना है, ठीक है। अर्थक्वेक जो हम यहाँ पे लेकर के चलेंगे वो हमारा एक तो पॉजिटिव एक्स में होगा, सो इसको मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, और एक अर्थक्वेक हमारा लगेगा जेड डायरेक्शन में, ठीक है। तो मैंने अर्थक्वेक यहाँ पे एक्स में रखा और जेड में रखा, दो कंडीशन मैंने डिफाइन कर दिया यहाँ पे। अब अगला जो केस है वो मुझे विंड लोड लेकर के चलना है। तो देखो यहाँ पे विंड गिवन है, मिल गया आपको विंड लोड। इसका भी मुझे टाइटल डिफाइन करना पड़ेगा। सो विंड लोड के मुझे क्या करना है, वही है एक्स डायरेक्शन में और जेड डायरेक्शन में लेकर के चलोगे, ठीक है। So you have to select wind load in X direction, add कर देते हैं, and wind load in Z direction, इसको भी मैं यहाँ से इसको सेव कर दीजिए, इसको भी मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, ठीक है। एक्स डायरेक्शन गिवन है, जेड है, दोनों को कंसिडरेशन करने के बाद अब अगला फिर से मुझे एक डेड लोड लेकर के चलना है जिसमें सिर्फ और सिर्फ बिल्डिंग का सेल्फ वेट मुझे कंसिडर कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डेड की कैटेगरी में आकर के और टाइटल डिफाइन कर देता हूँ डेड लोड, ठीक है। डीएल मैंने मेंशन किया, ऐड आप इसको फिर से कर दीजिए। ऐसे ही मुझे कंसिडरेशन एक लाइव लोड की लेकर के चलनी है जिसका टाइटल मुझे डिफाइन कर देना है 2 टाइम्स एल, ठीक है। You have to select a live load और मुझे यहाँ पे टाइटल मेंशन कर देना है LL। Add मैंने किया, अब आप कर दीजिए इसको क्लोज, ठीक है। तो देखो सारी लोड के इस डिटेल आपके पास यहाँ पे गिवन है। अब स्टार्टिंग पे से काम करना है मुझे। अर्थक्वेक की कैटेगरी में आओगे, ऐड आप करोगे यहाँ पे, तो देखो जो लिस्ट आपके पास जनरेट हुई है यहाँ पे सबसे पहले अर्थक्वेक को चेक कर लेना है, ठीक है। तो सिस्मिक लोड मेरे पास कहाँ मिलेगा, देखो यहाँ पे गिवन है टेम्परेचर लोड के नीचे सिस्मिक है, सिलेक्शन कर लो, काफ़ी अलग अलग लिस्ट आपके पास यहाँ पे गिवन है। सो सिस्मिक लोड को मैंने सिलेक्शन किया, डायरेक्शन मेरे पास एक्स रहेगी पहले, फैक्टर मेरे पास 1 है क्योंकि पॉजिटिव में लेकर के चलना है, सो मैंने एक्स डायरेक्शन रखा, factor 1, you have to select add, ठीक है। तो चेक करो ज़रा, अर्थक्वेक मिल गया एक्स डायरेक्शन में, यहाँ पे फैक्टर आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक। ऐसे ही मुझे दूसरी कंडीशन ले लेनी है जेड, ठीक है। तो ऐसे ही इसको क्लोज कर देते हैं, क्लोज करना चाहो कर सकते हो क्योंकि करना है हमें जेड को कंसिडर करके फिर से ऐड करना है, और यहाँ से फिर से सिस्मिक लोड पे आओ, डायरेक्शन हमें जेड को कंसिडर कर लेना आपकी बार, और फैक्टर 1 है, ऐड करने के बाद क्लोज कर देना है, ठीक है। तो अर्थक्वेक का काम यहाँ पे फिनिश हुआ। अब मुझे विंड लोड को सिलेक्शन करना है, WX add मैंने किया, तो देखो सिस्मिक के नीचे टाइम गिवन है, टाइम हिस्ट्री आपको मिलेगा, विंड लोड यहाँ से सेलेक्ट कर लो, ठीक है।
अब विंड लोड आपको किस कैटेगरी में डिफाइन करनी है, सबसे पहले तो फैक्टर लेकर के चलना है। तो फैक्टर आपके पास रहेगा एक्स के लिए, विंडवार्ड फेस के लिए मुझे नेगेटिव -1 लेकर के चलना है, ठीक है। और फिर आप रेंज यहाँ पे डिफाइन करोगे तो एक्स के लिए किस रेंज पे आप काम करना है वो रेंज हम इजीली यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो पहले पॉजिटिव लेकर के चलना है और दूसरा नेगेटिव, एक्स में पॉजिटिव भी रहेगी नेगेटिव भी रहेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ से पॉजिटिव को लेकर के चलते हैं। पॉजिटिव को आप यहाँ पे सिलेक्शन करो, ऐड आपको कर देना है और ठीक ऐसे ही मुझे यहाँ पे -1 एक्स डायरेक्शन में, ठीक है, नेगेटिव मुझे कंसिडर कर लेना है। दो चीज़ें मैंने कंसिडर की, क्लोज कर दीजिए आप इसको। अब जेड डायरेक्शन में मुझे लेकर के चलना है विंड, ऐड मैंने किया, अगेन विंड लोड की कैटेगरी में आओ। अब जहाँ पे एक्स था ना उसको हटा करके मुझे विंडवार्ड फेस रख लेना है जेड, ठीक है। जेड को सिलेक्शन करने पर वही है, पहला पॉजिटिव के बिहाफ पे ऐड कर दीजिए और दूसरा मुझे लेकर के चलना होगा यहाँ पे नेगेटिव के बिहाफ पे। सो मैंने इसको ऐड किया एंड क्लिक ऑन क्लोज, ठीक है। अब डेड लोड पे आना है और डेड लोड पे ऐड करते हैं तो सबसे पहले मुझे लेकर के आना है यहाँ पे सेल्फ वेट, कंसिडर किया, ऐड करने के बाद क्लोज कर दीजिए। अब मुझे लाइव लोड में फ्लोर जो लोड है उसको कंसिडर कर लेना है, ठीक है। लाइव लोड पे आते हैं, ऐड मैंने किया और यहाँ से देखो फ्लोर लोड आपको मिल जाएगा, फ्लोर लोड गिवन है। अब कितना प्रेशर आप यहाँ पे लगाओगे वो आपको चेक करना है, ठीक है। So according to IS code जो प्रेशर मेरे पास लगेगा फ्लोर का वो मैं लेकर के चलता हूँ -2.5। 2.5 होता है, माइनस मैंने लगाया है ग्रेविटी की वजह से, ठीक है। मिनिमम रेंज मेरा बिल्डिंग का 3 मीटर का है और मैक्सिमम हाइट है मेरे पास बिल्डिंग की 21 मीटर। आपको ये डिफाइन कर लेनी है। इसके बाद आपको ऐड करके और क्लोज कर देना है, ठीक है। अब सबसे पहले देखो जरा लाइव लोड आपका यहाँ पे एक्टिवेट हो गया। ऐसे सेल्फ वेट को रखो, असाइन टू व्यू, असाइन और यस कर लेते हैं, ठीक है। सेल्फ वेट आपका असाइन हुआ, ठीक। ऐसे जो हमारे पास विंड की कैटेगरीज है उनको भी हम यहाँ पे इजीली डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। बट उससे पहले एक लोड कॉम्बिनेशन मुझे लेकर के आना है, ठीक है। ये आप चेक कर सकते हो, अलग अलग डायरेक्शंस आपको मिलेंगी। जैसे विंड का यहाँ पे चेक करो, देखो मिल रहा है पॉजिटिव से, नेगेटिव भी आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। ऐसे जेड डायरेक्शन में भी आप यहाँ पे चेक कर लोगे, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, लोड के इस डिटेल में आकर के एक कॉम्बिनेशन मुझे यहाँ पे डिफाइन कर लेना है, ठीक है। ऑटो लोड कॉम्बिनेशन पे आना है, यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन कोड है उसको सिलेक्शन करके इंडियन कोड को लेके आना है। कैटेगरी जनरल स्ट्रक्चर रहेगा और जितने भी लोड्स हैं उन सभी को यहाँ पे जनरेट कर देना है। तो चेक करो पूरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे आ गया। अब इस पूरे कॉम्बिनेशन को यहाँ पे ऐड करके and you have to select और क्लोज, ठीक है। तो देखो पूरा कॉम्बिनेशन आपके पास यहाँ पे जनरेट हो गया।
अब इतना करने के बाद मटेरियल को सिलेक्शन कर लो। मटेरियल आपके पास देखो कंक्रीट का है, असाइन टू व्यू करके असाइन और इसको डिफाइन कर देना है, ठीक है। मटेरियल कंक्रीट का हो गया। अब हमें बिल्डिंग का एनालिसिस कर लेना है, ठीक है। सो एनालिसिस एंड प्रिंट पे आते हैं। उससे पहले स्ट्रक्चर को सेव कर दीजिए, एनालिसिस एंड प्रिंट, और यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आता है परफॉर्म एनालिसिस, ठीक है। आप चेक करोगे कि पूरा नोटिस, जो पूरा डेटा आपने क्रिएट किया, जो भी स्टेप्स आपने रखे वो यहाँ पे गिवन है। मैं नो प्रिंट करके ऐड करके क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद आपको Ctrl+F5 यानी कि फाइनल रन एनालिसिस करना है, जिससे हमें पता चल जाएगा कि जो स्ट्रक्चर हम डिज़ाइन कर रहे हैं वो कहीं फेल तो नहीं कर रहा है, ठीक है। हमें वो पूरा पैटर्न चेक करना है। तो आप नोटिस करोगे यहाँ पे अभी ज़ीरो एरर क्रिएट हो रहा है, ठीक है। वार्निंग्स कितने भी आ सकती हैं, नोट्स आपके कितने भी आ सकते हैं, बट एरर नहीं आना चाहिए बिल्डिंग में। अगर एरर आया तो समझो कि हम यहाँ पे जो प्रोसेस है वो पूरे तरीके से गलत होगा, स्ट्रक्चर हमारा फेल कर जाएगा, ठीक है। तो अभी पूरे सरफेसेस आपके यहाँ पे क्रिएट होंगे। हर एक एक सरफेस जो आपने क्रिएट किया था, जो भी shear wall आप लेकर के चल रहे थे, उस सभी का यहाँ पे डिटेल एनालिसिस अभी चल रहा है, ठीक है। ये देखो सरफेस 4 ऑफ 11, ऐसे सरफेस 5 ऑफ 11, तो ऐसे पूरा एनालिसिस आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो एनालिसिस में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसमें टाइम आपको देना है, ठीक है। जितने भी स्ट्रेस फाइल हैं, डिस्प्लेसमेंट फाइल होंगी, फोर्स की फाइल है, section forces, element corner forces, सब यहाँ पे जनरेट होंगे। जॉइंट डिस्प्लेसमेंट की कैलकुलेशन होती है, स्टिफनेस मैट्रिक्स पे पूरा जो वैल्यू है वो आपका स्टिफनेस मैट्रिक्स पे क्रिएट होगा, ठीक है। अभी देखो रिपोर्ट हो चुका आपके पास, यहाँ पे आ गया, डन पे आ गया, 0 एरर है, 1 वार्निंग है, 2 नोट है, यानी कि स्ट्रक्चर आपका पूरे तरीके से ठीक है। अब अगर आपको आउटपुट फाइल चेक करना है then you have to select your output file, otherwise मैं पोस्ट प्रोसेसिंग मोड में जाकर के शेयर फोर्स है, बेंडिंग मोमेंट है, उनके कैलकुलेशन चेक करना चाहता हूँ। So you have to select your go to post processing mode. मुझे यहाँ से डन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। सारे फैक्टर्स हैं, अप्लाई करके ओके कर दीजिए। तो पैटर्न कुछ इस तरीके से मुझे मिलेगा। तो देखो हर एक डिस्प्लेसमेंट की वैल्यूज़ यहाँ पे चेक कर सकते हो आप। प्लेट्स के ऊपर क्या रिएक्शंस आपकी जनरेट होंगी, तो ये रिएक्शंस अगर आपको देखनी है तो चेक करो। यहाँ पे तो देखो नहीं चेक कर पा रहे क्योंकि सब आपस में मिक्स हो गया। तो यहाँ पे आप हर एक एक नोड्स के रिएक्शंस चेक कर सकते हो, कितना लोड आ रहा है, रिएक्शन है, डिफरेंस कितना जनरेट होगा, वो भी हम यहाँ पे इजीली पूरे रिजल्ट्स को चेक कर पा रहे हैं, ठीक है। ये देखो हर एक एक नोड्स को आप इजीली फॉलो कर सकते हो, ठीक है। आप चाहते हो कि रिएक्शंस आप देख रहे हो अर्थक्वेक के बेसिस पे चेक करें, ठीक है। अदरवाइज आप चाहते हो कि डिस्प्लेसमेंट हमें देखना है, डिस्प्लेसमेंट किसके बेसिस पे चेक करना चाह रहे हो, मान लो विंड के कंडीशन पे चेक करना है तो विंड के रिजल्ट्स आपके पास फॉलो होंगे, ठीक है। ऐसे मान लो बीम का रिजल्ट चाहते हो, सिर्फ सिंगल बीम का चाहिए, तो मैं कोई भी एक बीम नंबर 27 को मैंने सिलेक्शन किया, सेक्शन यहाँ पे गिवन है 0.45 मल्टीप्लाई बाय 0.38 और प्रॉपर्टी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो क्लिक करके, ठीक है। इलास्टिसिटी गिवन है, पॉइजन रेशो आप यहाँ पे चेक करोगे, डेंसिटी गिवन है, अल्फा गिवन है, मटेरियल कॉन्क्रीट है, उसकी डिटेल रिपोर्ट आप यहाँ पे इजीली चेक करो, ठीक है।
लोडिंग्स आपको चेक करनी है, then you have to select your loadings. Shear bending check करना है बीम का, ठीक है। शेयर बेंडिंग मान लीजिए पॉजिटिव जेड में चेक करना है, वाई में करना है, तो आपके पास अलग अलग रिजल्ट्स गिवन है। अर्थक्वेक के बेसिस पे करना चाहता हूँ या डेड लोड के बेसिस पे करना है, तो कुछ इस तरीके से आपके पास शेयर फोर्स का डायग्राम बनता है, ठीक है। तो ये डायग्राम हम यहाँ से चेक कर सकते हैं, ये अलग अलग ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल होते हैं। और ये इन्हीं डायग्राम्स को मान लो मुझे प्रिंट करना है, तो यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आता है प्रिंट। आप सिलेक्शन करें Microsoft print to PDF, okay आपको कर देना है। ओके करने के बाद पूरा रिजल्ट आपके पास यहाँ पे PDF format में आ जाएगा। ऐसे ही डिफ्लेक्शन चेक करना है, डिफ्लेक्शन मान लीजिए विंड लोड के बेसिस पे, लाइव लोड के बेसिस पे डिफ्लेक्शन चेक करें, ठीक है। वाई डायरेक्शन में करना है तो आपके पास कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। अब डिफ्लेक्शन हर एक एक डिस्टेंस का आप चेक कर सकते हो। ये देखो पूरा गिवन है, 0 पे कितना है, 2.5 पे कितना होगा, 0.5 पे, 7.5 पे, 1 पे कितना होगा। तो आप यहाँ से हम अलग अलग, अब जैसे आपने बीम्स को चेक किया ना, ठीक वैसे ही आपके पास पूरे कॉलम की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे गिवन होगी, ठीक है। जैसे मान लो मुझे इस कॉलम की चेक करनी है, तो देखो कॉलम में क्या डिफ्लेक्शन है, क्या शेयर बेंडिंग रहेगा, हर एक एक डिस्टेंस पे वो पूरा वैल्यू आप इजीली यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये कॉलम की प्रॉपर्टी है, 0.45 मल्टीप्लाई बाय 0.45 पूरा सेक्शन गिवन है। ये ज्योमेट्री है, ज्योमेट्री को यहाँ से चेक कर सकते हो आप, ठीक है। इसको मैंने किया क्लोज। अब मान लीजिए आप चाहते हो कि स्ट्रक्चर के अंदर मुझे शेयर फोर्स वगैरह देखना है, तो भाई आप अलग अलग वैल्यूज़ गिवन है। शेयर फोर्स मुझे चेक करना है वाई डायरेक्शन में, तो देखो ज़रा आप इजीली यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। स्ट्रक्चर को मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ, ये देखो ये शेयर फोर्स का वैल्यू है। ऐसे मान लीजिए मुझे बेंडिंग चेक करना है वाई में, बेंडिंग मोमेंट चेक करना चाहते हो जेड में, तो देखो ज़रा बेंडिंग के वैल्यूज़ आपके पास यहाँ पे क्रिएट होंगे, ठीक है। ये देखो ये जो वैल्यूज़ हैं ये सारे किसके आ रहे हैं, बेंडिंग के आ रहे हैं। और किसके बेसिस में चाहिए, डेड लोड के बिहाफ पे चाहिए, तो डेड लोड का आपको पूरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे क्रिएट होगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ स्केल, ये देखो, ठीक है। ऐसे ही विंड की कैटेगरी में चाहिए तो डिफाइन कर सकते हो, पर्टिकुलर कॉम्बिनेशंस पे भी डिफाइन कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ काफ़ी ज़्यादा हैं यहाँ पे, क्योंकि हमने इतने फोर्सेस यहाँ पे लगाए हैं। अर्थक्वेक है, सिस्मिक की वैल्यूज़ आपके पास यहाँ पे जनरेट हो रही है, तो उसी के बिहाफ पे पूरा रिजल्ट आपके पास यहाँ पे कैलकुलेट होता है, ठीक है। इसके अलावा मान लो पूरे ग्राफ्स आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करना चाह रहे हो तो भी आपके पास रिजल्ट्स अवेलेबल होते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर में कोई एनिमेशन आपको करके देखना है, then direct you have to select animation. Animation किसके बिहाफ पे चाहिए, डिफ्लेक्शन का चाहिए, तो आप यहाँ पे सिलेक्शन करके अप्लाई करके ओके कर देंगे। तो स्ट्रक्चर में देखो बहुत माइनर सा डिफ्लेक्शन यहाँ पे गिवन है, ठीक है। अच्छा, अर्थक्वेक के बेसिस पे प्लेट स्ट्रेस चाहते हो तो आप यहाँ पे सिलेक्शन करो, ठीक है। सिलेक्शन आपने किया, लोड केस डिटेल मान लो मुझे अर्थक्वेक का चेक करना है एक्स डायरेक्शन में, स्ट्रेस टाइप मैंने रखा मैक्सिमम एब्सोल्यूट, तो पूरा वैल्यू जनरेट होगा, ये उसके रिजल्ट्स हैं। अप्लाई करके ओके कर दीजिए, तो कुछ इस तरीके का आपके पास अर्थक्वेक के बेसिस पे स्ट्रेस क्रिएट होगा, ठीक है।
तो मैक्सिमम वैल्यू देखो 0.26 का यहाँ पे गिवन है, तो कलर कॉम्बिनेशन के बेसिस पे आप चेक कर सकते हो। ये अर्थक्वेक एक्स का है, ठीक है। विंड का चेक करना है तो विंड का देखो किस डायरेक्शन पे ज़्यादा आ रही है। डेड लोड का चेक करना चाहते हो, डेड लोड के रिजल्ट्स अवेलेबल है। लाइव लोड के लिए चेक करना है तो लाइव लोड के भी आपके पास यहाँ पे फर्दर जो रिजल्ट्स हैं वो अवेलेबल होंगे, ठीक है। ऐसे मान लो जो भी आपको अलग अलग कोड्स के बेसिस पे चेक करना है तो हम इस तरीके से पूरा जो रिजल्ट्स है उसको एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा सरफेस के कॉम्बिनेशंस देखने हैं तो आप डायरेक्ट सरफेस को सिलेक्शन कर सकते हो, राइट। तो यहाँ से आपके पास अलग अलग जितने भी रिजल्ट्स हैं, जैसे मान लो मुझे चाहिए, इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, मुझे सरफेस के रिजल्ट्स क्रिएट करना है, ठीक है। स्ट्रेस टाइप मैंने रखा मैक्सिमम एब्सोल्यूट, और सरफेस का मुझे चेक करना है अर्थक्वेक के बिहाफ पे, ठीक है। मैक्सिमम एब्सोल्यूट पे आओ, ये वैल्यू जनरेट होगा, अप्लाई करके ओके कर दीजिए, तो देखो पूरा सरफेस का रिजल्ट आपको मिल गया। ऐसे सरफेस में मान लो विंड लोड का चाह रहे हो तो विंड लोड की पूरी कैटेगरीज आपके पास यहाँ पे क्रिएट होंगी, ये पूरा वैल्यूज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं एनालिसिस के, जिनको फॉलो करके पूरे स्ट्रक्चर की क्या ड्यूरेशन रहेगी, फेल तो नहीं कर रहा है, ठीक है, वो पूरा जो यहाँ पे प्रोसेस है हम उसको चेक कर सकते हैं। ये देखो एक्स में चेक करना है, विंड वाई में, जेड में, डेड लोड में चेक करना चाहते हो, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, राइट। अब इसका रेंडरिंग करना है, then again you have to select this icon, rendering view पे हम आ सकते हैं, ठीक है। ये देखो पूरा मॉडल आपका कुछ इस तरीके से रेंडर क्रिएट करेगा। ये है आपका आफ्टर लोडिंग्स, राइट। तो इस तरीके से आप एक पूरा स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर सकते हो। अब इसका फर्दर रिपोर्ट चाहिए तो आप यहाँ पे आ जाओ, आपके पास जो आउटपुट जनरेट हुआ था, जो रिपोर्ट थी, उसमें हम आ सकते हैं, ठीक है। आउटपुट चेक करना है, ये चेक करो, देखो ज़रा कुछ इस तरीके से आपका आउटपुट मिलेगा पूरा। ये सारी डिटेल्स यहाँ पे गिवन है, विंड लोड आपने कहाँ पे लगाया, कहाँ पे क्या कोड्स जनरेट हो रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से हम टाइम पीरियड है आपके पास, सिस्मिक से रिलेटेड, विंड से रिलेटेड पूरा कॉम्बिनेशन आप चेक कर सकते हो, right. So that's all are about your shear force, shear wall जो हमें क्रिएट करनी होती है।